महराश्ट्रा सीएम उद्धफ ठाकरे पर भढ़की कंगना रनौत की मा आशा रनौत कहा की ये कायर डर पोक्षिव सेना है साथ ही उन्होंने ये भी कहा की इनके घर में बेटिया नहीं है क्या वीडियो भी हुआ बाइरल आखिर क्या कहा कंगना की मा ने आईए बताते है बॉलिवर्ड एक्ट्रोस कंगना रनौत को जान का खत्रा है ये दावा कंगना की मा आशा रनौत ने किया है शुकरवार को आज तक से खास बादचीत में आशा रनौत ने उधव सरकार पर हमला बोला और कहा कि ये डरपोक शिव सेना है कंगना रनौत के मा आशा रनौत ने कहा कि पूरा भारत मेरी बेटी के साथ है ऐसा अन्याय क्यों? ये बाला साहेब ठाकरे की सेना नहीं है वो डरपोक है, कायर है हम उनकी तरह वंशवादी खांदानी नहीं है कंगना ने पिछले 15 सालों से पैसा कमाया है ये किस तरह की सरकार है? प्रधान मंत्री नरिंद्र मोदी और ग्रहम मंत्री अमिच्शा को शुक्रिया अन्यथा उसका समर्थन कौन करेगा? एक वीडियो भी जारी किया आशा रनौत ने देखे वीडियो वेलेस के बाद आशा रनौत ने कहा अगर कंगना गलत होती तो देश की जनता उसके साथ नहीं होती कैसी सरकार है? मेरी बेटी उसकी प्रजा का एक अंग है उसके साथ इतना अन्याई हुआ है ये कैसी सरकार है? इसको सरकार बोलते है सब ने देखा है कि मेरी बेटी ने कैसे मेहनत से पैसे खटा किया है उनके पास तो अपने माबाप की प्रॉपटी है जिसके उपर वो इतना घमन कर रहे है और अत्याचार कर रहे है मेरी बेटी ने सचाई का साथ दिया है पूरे भारत वर्ष मेरी बेटी के साथ खड़ा है और खड़ा रहेगा इन लोगों का तो क्या पता, ये क्या करते, इनका कोई विश्वास नहीं है क्यों बाचपा सुरक्षा नहीं देती मेरी बेटी को क्यों विपाक्ष पाटिया बोलती है उन्हें क्या तकलीफ है? क्या उनके घर में बेटिया नहीं है? क्यों उन लोगों ने मेरी बेटी के बारे में इतनी बखवाज बाते बोली? अगर कोई सचाई का साथ दे तो उसका साथ देना चाहिए वेल आशा रनौत के इस इंटर्व्यू के बाद कंगना रनौत ने ट्वीट कर कहा कि उन्होंने ये नहीं सोचा था कि उनके मा ऐसे सपोर्ट करेंगे उनके मन में एक ही शब्द गूंज रही थी कहा था मैंने और इसलिए कंगना ने घरवालों का फोन तक नहीं उठाया था देखे ट्वीट पिरहाल आपका क्या कहना है आशा रनौत के कहे इन शब्दों के बारे में आपकी राए हमें कॉमेंन सेक्शन में बताना बिल्कुल ना भूले अज़ पूलों आपकी बॉलीबन नाव और फेस्बुक एंसेगर और यूट्वी तुब